Hello everyone, welcome to my channel Deepa corner. Friend, आज का जो मेरा वीडियो है वो एक Anti-aggingfacepackbnanabotox है का है। इसे Botox Face mask भी कहते हैं। इसे मैंने पके हुए केले से बनाया है। इस केले को मैंने टुकड़ों में कट कर लिया है और एक फॉर्क की हेल्प से मैं इसे मैश कर लेती हूँ। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस के एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर सकती हैं। मैंने यहाँ पे फॉर्क की हेल्प से इसे मैश कर लिया है और एक ये अच्छा पेस्ट तैयार हो गया है। friends, केला में झुर्रियों को रोकने के सारे गुण मौजूद होते हैं। ये आपके फेस से wrinkles को हटा देंगे और आने भी नहीं देंगे। तो यहाँ पे मैंने केला को मैश कर लिया है। अब मैं इसमें एक चम्मच कर्ड डाल देती हूँ। कर्ड में लैक्टिक एसिड और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। ये आपके skin के wrinkles को भी रोकेंगे और ब्लीचिंग गुण भी होते हैं। ये आपकी रंगत को भी निखारेगा। साथ ही मैं इसमें आधा चम्मच हनी डाल दी हूँ। हनी आपके skin को अंदर से मॉइस्चर करता है और इसके साथ ही मैं रोज़ वाटर डाल देती हूँ। रोज़ वाटर हर तरह के skin के लिए परफेक्ट होता है, चाहे आपका skin ड्राई हो, नॉर्म ऑयली हो या फिर कॉम्बिनेशन skin हो, ये सभी skin के लिए परफेक्ट टोनर होता है। तो मैं सबको डाल के अच्छे से एक पैक तैयार कर ली हूँ और मैंने अपने फेस को भी क्लीन कर लिया है। अब मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई कर लेती हूँ। इसे आपको 15 मिनट तक अपने फेस पे रखना है या फिर आप इसे ड्राई होने तक भी अपने फेस पे लगा के रख सकती हैं। मैं अपने फेस पे 15 मिनट तक इसे लगाऊंगी। इसके बाद मैं आपको अपने फेस को क्लीन करके भी दिखाऊंगी। friends, आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, मेरे वीडियो को कमेंट कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिले। और मैं हर थर्सडे को वीडियो डालती हूँ, तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को ज़रूर देखिए। आप मुझे Instagram और Facebook page पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैं अपना लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो friends, मैं अपने पूरे फेस पे इसे अप्लाई कर ली हूँ और आप इसे वीक में एक बार भी लगा सकते हैं या फिर आप इसे दो बार भी लगा सकते हैं। ये आपके skin के wrinkles को बिल्कुल रोक देगा, आने ही नहीं देगा उसे। तो घर पे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये होम मेड नुस्खा। तो 15 मिनट के बाद मैं अपने फेस को क्लीन करके दिखाती हूँ आपको। friends, मैंने 15 मिनट के बाद अपने फेस को क्लीन कर लिया है और इसके बाद मैं कोई भी मॉइस्चराइज़र अप्लाई करूँगी। तब तक मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपने ब्यूटी का ख्याल रखिए। Take care.